तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं स्ट्रांगली आपको स्पॉइलर वार्निंग दे रहा हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो अभी जाकर देख लो, क्योंकि मैं इसमें रिकैप के बारे में बात करूंगा, रिव्यू करूंगा और कभी-कभी ब्रेकडाउन भी कर दूंगा हर एपिसोड का। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं EPISODE 1 के बारे में, जिसका टाइटल है what if Nebula join the Nova Corps, जिसकी स्टोरी स्टार्ट होती है नेबुला के साथ जो एक डेड बॉडी को देखती है और वो डेड बॉडी है योंडू की, जो मर चुका है। और तभी वहाँ हमें नोवा कॉर्प्स को दिखाया जाता है और हमें पता चलता है कि नेबुला नोवा कॉर्प्स की मेंबर है। और फिर हमें 5 साल पहले का फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि रोनिन ने थैनोस को धोखा दे दिया है और नेबुला को स्पेस में मरने के लिए छोड़ दिया है, जिसके बाद नोवा प्राइम नेबुला को बचा लेती है और उसको नोवा कॉर्प्स में शामिल कर लेती है। जिसके बाद नेबुला उस जगह पर वापस आती है जहां योंडू की बॉडी थी। वहां उसे योंडू का एरो मिलता है जिसमें कुछ अजीब सा कोड था। जिसके बाद नोवा प्राइम नेबुला को ऑर्डर देती है कि किसी भी तरह पता लगाओ कि किसने योंडू को मारा था। तब वो कसीनो के मालिक हावर्ड the duck Korg के पास पहुंचती है और उसे योंडू के एरो में कुछ इन्फॉर्मेशन दिखाती है। जिसके बाद कॉर्ग बोलता है कि 5 साल पहले जब रोनिन ने ज़ेंटार पर हमला करा था, तब ज़ेंटार ने अपने आप को रोनिन के फोर्सेस से बचाने के लिए ब्रह्मांड से अपने आप को सील कर दिया, मतलब कि पूरे प्लेनेट पर एक शील्ड लगा दी और पूरे ज़ेंटार को 50 साल के लिए बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से अब ज़ेंटार अंधेरे में रहने लग गया है। तब नेबुला ने योंडू के शरीर को ढूंढा जिसका नोवा प्राइम ने इन्वेस्टिगेशन करने का ऑर्डर दिया था, और उसने जाना कि योंडू के पास प्लेनेट के शील्ड को खोलने का कोड है। और फिर उसने इस चीज़ के लिए क्री सोल्जर जिसका नाम योनरॉक था उसकी मदद ली मेन फ्रेम में घुसने के लिए और उसे डिस्ट्रॉय करने के लिए। लेकिन साला वो जो योनरॉक है उसने धोखा दे दिया नेबुला को। और फिर एक शॉकिंग बात योनरॉक ने बताई कि जो नेबुला प्राइम है वो उसके साथ मिली हुई है और वो रोनन को ज़ेंटार को देना चाहती है, मतलब कि वो ज़ेंटार रोनन को देना चाहती है। तो फिर लेकिन हमें आगे पता चलता है कि जो नेबुला है नोवा प्राइम के लोगों से बच गई और ग्रूट के हेल्प से नोवा प्राइम को रोकने चले गई। और फिर नेबुला नोवा प्राइम को रोक भी लेती है। साथ में जब नोवा प्राइम वो शील्ड खोल देती है तब तक रोनिन उसे शील्ड के गेट के बीच तक आ जाता है। तब जो नेबुला है वो अपने कोट से उसे बंद कर देती है उस पूरे शील्ड को। उससे होता क्या है कि वो शील्ड जो है उस रोनिन की शिप को तोड़ देता है और उस शील्ड के बंद होने के साथ वो जो रोनिन था वो भी ख़त्म हो जाता है। बाद में शील्ड पूरी तरीके से खोल देते हैं क्योंकि रोनिन का जो आतंक था ना वो चला गया था और यहीं पर एपिसोड ख़त्म हो जाता है। तो ओवरऑल ये एपिसोड उतना अच्छा नहीं था, लेकिन यहाँ पर हमें यह भी पता चलता है कि एक्चुअली में रोनिन कितना ताकतवर है। और ये जो पूरा एपिसोड था हमें वो साइबर पंक और ब्लेड रनर वाली वाइब दे रहा था। तो ओवरऑल देखकर बहुत ही अच्छा लगा। और भाई इसके एनिमेशन बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, मतलब मैंने खुद इसे 4K में देखकर एक्सपीरियंस किया है। वो जो सारे टेक्सचर थे और वो जो सारे शेडोज हैं ना, उन पर काफ़ी मेहनत करी गई है, उन पर क्या मस्त डिटेलिंग करी गई है भाई, मतलब वो देखकर तो मज़ा आ गया। साथ में ये वाली क्वालिटी हर एक एपिसोड में है, आपको देखकर ज़रूर मज़ा आएगा अगर आपने देखी होगी। अब बढ़ते हैं इसके EPISODE 2 की तरफ। इसमें हमें ये पॉसिबिलिटी दिखाई जाती है कि क्या होता अगर योंडू का दिल ना बदलता। मैं बताता हूँ, अगर ऐसा होता तो 1988 में राइवेजर्स पीटर क्विल को ईगो के पास ले जाता, जो उनसे यूनिवर्स में अपने एक्सपेंशन में मदद करने का अर्ज करता है। छः महीने बाद कई दुनियाओं को तबाह करने के बाद क्विल फिर से अर्थ पर लौट आता है। इसके जवाब में पैगी कार्टर और हावर्ड स्टार्क ने एक टीम बनाया जिसमें बिल फॉस्टर, वकांडा का king T'Chaka, Bucky Barnes, doctor Wendy Lawson और एक जिम्मेदार हैंक पिम शामिल है, जो अपनी बेटी को भी अपने साथ लेकर आता है जिसका नाम है होप when. Coney island पे एक झगड़े के बाद टीम ने थॉर की मदद से क्विल को रोक लिया है। जब टीम अपने अगले कदम पर चर्चा कर रही होती है तब वेन डेन, जो कि हैंक पिम की बेटी थी, उसने क्विल को छुड़ा दिया था, जो मसूरी जाता है जब टिचाका, फोस्टर और थॉर कार्टर के फोर्सेस की मदद करते हैं ईगो को रोकने में। वहां पर पिम और लॉसन क्विल से मिलते हैं जो अपनी माँ की कब्र पर जा रहा है और एक दयालु पिम उसे अपने पिता के खिलाफ खड़े होने के लिए मना रहा होता है। बार्न्स अपने मैनिपुलेटर्स के असर होने के दौरान क्विल को मारने के लिए तैयार हो रहा है, जब तक स्टार्क उसे अपने अच्छे दोस्त स्टीव रॉजर्स की याद दिलाता है। जैसे ही ईगो हीरोज को हरा देता है और अपने बीज को पाने की कोशिश करता है, पिम और क्विल समय पर आते हैं उसे रोकने के लिए, जिसमें क्विल अपने बीज का इस्तेमाल करके ईगो के अवतार रूप को नष्ट कर देता है। टीम बार्न्स के बिना अपने जीत की खुशी मनाती है और फिर ईगो के प्लेनेटरी रूप से सामना करने निकल जाती है थॉर के साथ। अब इसमें सब लोग बोलेंगे कि अगर थॉर इतना पावरफुल है तो वो ईगो को रोक क्यों नहीं पाया। तो देखो बात ये है ना कि थॉर ने उस बीज को ईगो से ले लिया, ये बहुत बड़ी बात है। और साथ में थॉर ने इतना कम टाइम में ये पता भी लगा लिया कि एक सेलेस्टियल बीइंग ही ईगो को रोक सकता है। उसके बावजूद भी वो ईगो के प्लेनेटरी रूप को रोकने अकेले ही जा रहा था। तो भाई यहाँ पर थॉर को कम मत समझना। तो इससे ये प्रूफ होता है कि थॉर बहुत पावरफुल है अगर वो ट्राई करने की कोशिश करे। अब बढ़ते हैं थर्ड एपिसोड की तरफ, जो कि पूरे तरीके से क्रिसमस के लिए बनाया गया था, जिसका टाइटल है what if Happy Hogan saved Christmas. Christmas evening में हैप्पी होगन को avengers टावर का सुरक्षा का सिक्योरिटी बनाया गया है एक एनुअल हॉलिडे पार्टी के लिए, जब तक जस्टिन हैमर और उसके हेंचमैन सर्जी और रस्टी जेल से बाहर निकलकर टावर पर हमला नहीं करते। टोनी स्टार्क की टेक्नोलॉजी और ब्रूस बैनर के हल्क के खून के सैंपल के लिए मारिया हिल हैमर को पकड़ने की कोशिश में चोट खाकर घायल हो जाती है। हल्क के खून के सैंपल को बचाने की कोशिश करते हुए होगन को इसे गलती से इंजेक्ट कर दिया जाता है, जिससे उसे धीरे-धीरे एक पर्पल हल्क जैसे मॉन्स्टर में बदलने का अनुभव होता है।
लेकिन उसे अपनी बुद्धि को बचाने में कामयाबी मिलती है। जब avengers क्रिसमस पार्टीज में व्यस्त होते हैं तो जार्विस इनएक्टिव होता है। होगन डार्सी लेविस से संपर्क करता है, जिसे टावर के सिस्टम को रिबूट करने के लिए जिम्मेदारी दी जाती है। जब हैमर, सर्जी और रस्टी लेविस और हिल को घेर लेते हैं, एक पूरी तरह बदल गया होगन उनके सामने आता है और उन्होंने हाईजेक्ट आयरन लीगन प्रोब्स को डिस्ट्रॉय कर दिया है। हैमर स्टार्क के हल्क बस्टर आर्मर को कब्जा लेता है, लेकिन होगन उसे हरा देता है avengers के पहुंचने से पहले। जब हैमर को हिरासत में ले लिया जाता है तो होगन को उसके प्रयास के लिए तारीफ मिलती है, जबकि avengers अपनी क्रिसमस पार्टी को दोबारा शुरू करते हैं, लेकिन बाद में थॉर लेट पहुंचता है और उसे अकेले ही रहना पड़ता है। तो इस एपिसोड को देखकर सच में मुझे बहुत मज़ा आया। मतलब एक अच्छी क्रिसमस पार्टी को एंजॉय करने के लिए ये एपिसोड बहुत अच्छा है और उसी हिसाब से इसे बनाया गया है। लेकिन यहाँ पर जो पर्पल हल्क है उसका रोल आगे होने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बढ़ते हैं फोर्थ एपिसोड की तरफ, जिसका टाइटल है what if Iron Man crashed into the grand master. इसमें बस थॉर की जगह पर आयरन मैन ग्रैंड मास्टर के पास क्रैश हो जाता है। साल 2012 में टोनी स्टार्क ने न्यूयॉर्क को बचाने के लिए एक न्यूक्लियर मिसाइल को चित्तौरी मदरशिप की तरफ भेज दिया, लेकिन वॉर्महोल बंद हो जाता है उसके वापस अर्थ पर लौटने से पहले। स्टार्क सकार पर क्रैश लैंड होता है और स्टार्क को इसका रूलर ग्रैंड मास्टर फोर्सफुली रुकने को कहता है। स्टार्क एक डेथ रेस में इंटरफेरेंस करता है एक रेसर कोर्ग को बचाने के लिए और गमोरा से मिलता है, जिसे थैनोस ने भेजा है स्टार्क को मारने के लिए, क्योंकि उसने चित्तौरी को रोक दिया था। ग्रैंड मास्टर के मुख्य इन्फोर्स टोपाज गमोरा और स्टार्क को बंदी बना लेती है। स्टार्क बचता है, लेकिन गमोरा के पर्पस को जानकर उससे सकार को ग्रैंड मास्टर से बचाने के लिए फैसला करता है। स्टार्क कोर्ग और वैल्करी को रिक्रूट करता है, एक नया आयरन मैन सूट बनाता है और ग्रैंड मास्टर से सकार के शासक बनने के लिए एक रेस के लिए चैलेंज करता है। ग्रैंड मास्टर कई धोखाधड़ी तरीकों का इस्तेमाल करता है, लेकिन स्टार्क एंड में रेस जीत जाता है। वैल्करी स्टार्क की जान बचाने के लिए तोपाज से टकराती है, जिससे उसकी स्टाफ ग्रैंड मास्टर पर गिरकर उसे पिघला देती है। जब वैल्करी सकार का रूलर बनती है, स्टार्क गमोरा के साथ मिलकर थैनोस से सामना करने में शामिल होता है। आयरन मैन के कहने पर गमोरा ने अपना रास्ता बनाने के बजाय अपने पिता के साय में नहीं रहने का फैसला किया है और उसने उससे तोपाज की स्टाफ से मार दिया। मिड क्रेडिट सीन में ग्रैंड मास्टर जो अभी भी जिंदा है, तोपाज से अपने पडल फॉर्म को इकट्ठा करने के लिए भीख मांगता है। अब देखो, ये एपिसोड उनके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा है जो टोनी स्टार्क ए के आयरन मैन के फैन हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि ये वाला एपिसोड सीजन वन में ही होने वाला था, लेकिन उससे लेकिन उस टाइम पर ये रेडी नहीं हुआ था। और जैसे कि आपको पता है कि लास्ट टाइम पर गमोरा के पास इन्फिनिटी क्रशर था, लेकिन इस पूरे एपिसोड में हमें वो नहीं दिखाया गया। मतलब अभी आयरन मैन और गमोरा की जर्नी बाकी है, जो कि हमें आगे देखने को मिल सकती है। तो चलिए बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं फिफ्थ एपिसोड की तरफ, जिसका टाइटल है What if Captain Carter fought the Hydra Stomper. और ये कंटिन्यूएशन है पहले वाले इवेंट्स का। लेमोरियन स्टार के मिशन को रिटेक करने के बाद कैप्टन पैगी कार्टर और नताशा रोमनॉफ को हाइड्रा स्टॉम्पर आर्मर के अंदर अभी भी जिंदा स्टीव रॉजर्स मिलता है। रॉजर्स उन दोनों पर हमला करता है, फिर जहाज को भी डिस्ट्रॉय कर देता है। निक फ्यूरी के साथ बातचीत से रोमनॉफ को ये पता चलता है कि रॉजर्स जो 1953 में गायब हो गया था, रेड रूम के एजेंट्स द्वारा ब्रेन वॉश किया गया था। कार्टर और रोमनॉफ ब्रोक रबलो की मदद करते हैं बक्की बार्न्स को बचाने में, जो रॉजर्स का अगला शिकार है। उसे रोकने के बाद रॉजर्स को असहाय करके स्कॉटलैंड में एक सीक्रेट हाइड आउट तक पहुंचते हैं। कोशिशें सूट को रिबूट करने की असफलता से गुजरती है, क्योंकि ये रॉजर्स को जीवित रखता है। हर एक्टिवेशन उसके जीवित रहने के चांसेस को कम करता है। फिर रॉजर कार्टर की मदद करने का सुझाव देता है रेड रूम को गिराने में। उम्मीद है कि इसे ठीक करने का इलाज मिलेगा। उसके बाद उसे और रोमनोव को एक पहले केजीबी टेस्ट साइट तक छोड़ देता है। तीनों को घेर लिया जाता है ऑटोमेटेड ड्रोन्स के द्वारा। जब रॉजर्स के ब्रेन वॉशिंग को मलीना वॉस्टकॉफ द्वारा दोबारा एक्टिवेट किया जाता है, जो अर्लियर इवेंट्स को स्टेजिंग करने के लिए एडमिट करती है, कार्टर रॉजर से लड़ाई करता है, जबकि रोमनोव वॉस्टकॉफ के ब्लैक विडो से बचती है। कार्टर उस लड़ाई को रोकने के लिए उससे भीख मांगती है, लेकिन रॉजर्स रेड रूम की तरफ उड़ता है और कार्टर को मना करने के बावजूद भी उसे डिस्ट्रॉय कर देता है। रॉजर्स को देखते हुए रोमनोफ अपने एक ग्रैपलिंग हुक को फायर करती है, जिसे उसने उस पर लैच किया है, और उसे वो वॉस्टकॉफ से जोड़ देती है, जो फट जाती है। कुछ समय बाद दिखाया जाता है कि कार्टर को यकीन है कि रॉजर्स अभी भी जिंदा है। उसे ढूंढने का फैसला करती है वो। जब वो रोमनोव को अलविदा कहती है तो एक अननोन पोर्टल कार्टर के पैर के नीचे खुलता है और उसे दूसरे यूनिवर्स में भेज देता है। इसे देखकर तो वॉचर भी शॉक्ड हो जाता है, जहां उसे फ्यूरी और वांडा मैक्सिमोफ के मैंडिवल एरा वेरिएंट्स मिलते हैं। तो ये चीज हमें एपिसोड 8 से लिंक करेगी कि ये सब हो क्यों रहा है, ये हमें उसमें पता चल जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं अगले एपिसोड 6 की तरफ, जिसका टाइटल है what if Kahhori reshaped the world. इसमें होता क्या है ना कि जब सर्टर ने एसगार्ड को रैग्नारॉक के टाइम पर डिस्ट्रॉय कर दिया था, तब जो टेसरैक्ट होता है वो सर्वाइव कर जाता है रैग्नारॉक को। तब वो प्री कॉलोनियल अमेरिका में इंडोनेशियन कन्फेडरेसी के लेक में क्रैश हो जाता है और फिर उस लेक में स्पेस स्टोन की मैजिकल एनर्जी रिलीज होने लगती है। फिर वो जो लेक है फॉरबिडन लेक हो गया due to numerous tribe people जो उस लेक से इंटरेक्ट करते थे। लेट फिफ्टींथ सेंचुरी में एक यंग मोहॉक वुमेन काहोरी और उसका भाई वाता का पीछा कर रहे थे कुछ स्पेनिश कॉन्क्विस्टाडर्स, इसे हिंदी में विजेता बोलते हैं। तो ये जो कॉन्क्विस्टाडर्स होते हैं उसको रोड्रिगो अल्फोंजो गोंजोलो चला रही है, जो उनके गांव को बर्बाद करके यूथ का फाउंटेन ढूंढ रहे हैं। कॉन्किस्टाडर उन्हें पकड़ने के लिए पीछा करने लगते हैं और फिर वो एक गुफा में जाते हैं जहां उन्होंने वाहता को पकड़ लिया और काहोरी को गोली से मारा, जिससे वो फॉरबिडन लेक में गिर जाती है। लेक के नीचे स्पेस स्टोन एक पोर्टल बनाता है और काहोरी को एक दूसरे डायमेंशन में टेलीपोर्ट कर देता है, जहां उसे माओक लोगों ने स्वस्थ होने में मदद की। गांव के एक निवासी अथारक्स ये समझाता है कि जो लोग लेक से इंटरेक्ट करते हैं वो स्काई वर्ल्ड में टेलीपोर्ट हो जाते हैं, जहां उन्हें शक्तियां मिलती हैं और वो अमर हो जाते हैं, लेकिन वो अपने घर नहीं लौट सकते। काहोरी रुकती है और स्काई वर्ल्ड के लोगों से परिचित होती है, जबकि जबकि उसे अपनी नई शक्तियों के बारे में जानने को मिलता है। लास्ट में गोंजोलो अपने लोगों को फॉरबिडन लेक में भेजता है, जिसे वो यूथ का फाउंटेन समझते हैं। कॉन्किस्टाडर्स स्काई वर्ल्ड में टेलीपोर्ट हो जाते हैं, जहां वो गांव वालों को हमला करने की कोशिश करते हैं, लेकिन काहोरी उन्हें रोक देती है। जो आसमान में जो पोर्टल होता है उसे जमीन पर ले आती है अपनी पावर से और घर लौटकर अपने लोगों को कॉन्किस्टाडर से बचाती है। बाद में काहोरी और स्काई वर्ल्ड के लोग कॉन्किस्टाडर को हराने में उसकी मदद करते हैं और उसके लोगों को बचाते हैं। कुछ समय बाद काहोरी और स्काई वर्ल्ड के लोग स्पेन की रानी इसेबेला को माओक लोगों के साथ शांति करने के लिए मजबूर करते हैं और वहां पर देखकर मुझे सीन बहुत अच्छा लगा। मतलब वो कितना ज़्यादा गुरूर है, उसे दिख रहा है मौत सामने है, लेकिन नहीं, तब भी थ्रोन पे बैठना है, वो थ्रोन को बर्बाद ही कर देती है। तो वो देखकर बहुत मजा आता है उसे देखकर। लेकिन फिर बाद में एक शॉकिंग चीज आती है जहां पर डॉक्टर स्ट्रेंज सुप्रीम आ जाता है। वो एक पोर्टल से आ जाता है और काहोरी को बधाई देते हुए कहता है कि वो उसे बहुत समय से ढूंढ रहा था। तो यहाँ पर चीजें इंटरेस्टिंग होनी शुरू हो जाती हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले एपिसोड सेवन्थ की तरफ, जिसका नाम है what if Hela found the ten rings. इसमें बहुत अमेजिंग अमेजिंग चीज होती है, मतलब कि ओडिन को उसकी औकात दिख जाती है। वही थॉर वाला सिनेरियो क्रिएट करने की कोशिश करी थी, लेकिन ये कुछ और ही मोड़ ले लेती है। मतलब जिसने टेन रिंग्स फिल्म देखी होगी ना, उसमें जो इवेंट्स हुए थे, हेला के साथ भी ऐसा ही कुछ होता है। तो चलिए इसकी स्टोरी के बारे में बात करते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। हेला की खून की भूख नाइन रियम्स में ओडिन को उसे अर्थ पर भेजने पर मजबूर करता है, जहां उसने उसकी शक्तियों को मियोनिर को बर्बाद करके और उसके क्राउन पर एक जादू लगाकर छीन लिया। हेला मैंडिबल चाइना में पहुंचती है और जू वेनवू के सेनाओं का सामना करती है। उसके क्राउन को वापस लेने की कोशिशों के बावजूद वेनवू उसे जिंदा रखता है और उसे सेना में भर्ती करने की कोशिश करता है। हेला उसके टेन रिंग्स चुराने में असफलता के बाद बच जाती है और हुंडुन की गाइडेंस से तालों के रीम तक पहुंचती है।
वहाँ उसने लीडर जीआई को बनाने में सफलता हासिल की और उसकी मांग को ज्वाइन कर दिया। जीआई हैला को तालों की टेक्निक्स सिखाती है, उसकी असली इच्छा को वो जानती है। हेमडाल हैला को ढूंढने में असफलता के बाद ओडिन को वेनवू से भिड़ने के लिए प्रेरणा देता है। हैला वेनवू के साथ जुड़ती है, ओडिन को हराती है और अपने क्राउन को दोबारा चलाने की योग्यता को हासिल करती है, मतलब उसके लिए वर्थी बनती है। ओडिन हैला की डेवलपमेंट को स्वीकार करता है, एसगार्ड के सिंहासन को उसके हवाले करता है। हैला एसगार्ड के सेनाओं को वेनवू के टेन रिंग्स के साथ जोड़ती है और जो नाइन रिम्स हैं उसमें आज़ादी का संकल्प लेकर यात्रा पर निकलती है। उसने गमोरा के लोगों की मदद की जब थैनोस उन पर हमला करता है। तो चलिए एट्थ एपिसोड की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है what if the Avengers assembled in 1602। इसमें होता क्या है कि वांडा मैक्सिमॉफ के द्वारा 1602 थीम्ड यूनिवर्स में भेजे जाने के बाद पैगी कार्टर तय करती है कि उसे और फ्यूरी को एक आने वाले इनकर्जन के बारे में पता चला है। कुछ समय बाद जब एक टीयर खुलता है, उसने loki को उसमें खींचने से बचाया, लेकिन रानी हैला को बचा नहीं सकती। किंग थॉर के नए आदेशों के तहत होगन और रॉयल येलो जैकेट्स के द्वारा शिकार बन गई है। कार्टर वॉचर के कहने पर छुप जाती है और उसे बताती है कि उसका उस यूनिवर्स में कोई स्थान नहीं है, लेकिन कार्टर उनकी मदद करने के लिए रुकती है और स्टार्क को ढूंढती है। थॉर का सेप्टर को वापस लेने के लिए उसकी मदद चाहिए होती है। स्टार्क उसे यह बताता है कि कुछ लोग उसे चुराने में मदद कर सकते हैं। loki के कैरिएज पर चलते हुए उसे रॉजर्स बार्न्स और स्कॉट लैंग के रॉबिनहुड थीम वेरिएंट्स मिलते हैं और एक पब में उनके साथ जुड़ती है, लेकिन उन पर होगन, येलो जैकेट्स और डिस्ट्रॉयर का हमला होता है जिसे कार्टर खत्म कर देती है। उसने खुद को गिरफ्तार होने दिया और वॉचर के साथ दोबारा बात की। फिर उसने अपने आप को और ब्रूस बैनर को मुक्त किया और वो स्टार्क से मिलती है जो अपने डिवाइस दिखाता है और रॉजर्स, लैंग और बार्न्स से मिलती है। जो ग्रुप उन्होंने बनाया था वो अपने आप को डिस्गाइज करते हैं और थॉर के कोर्ट रूम में प्रवेश करते हैं। हल्क के सिग्नल का इंतजार करते हैं। जब वो पहुंचता है, कार्टर थॉर से सेप्टर के बारे में समझौता करता है। वो उसके साथ उसके लड़ाई में शामिल होती है। एक बार जब मैक्सिमोफ बीच में आती है, कार्टर सेप्टर लेती है और स्टार्क के डिवाइस के अंदर टाइम स्टोन का इस्तेमाल करती है, जिससे टाइम डिस्प्लेस्ड पर्सन रॉजर्स का पता चलता है, जिसने थैनोस के साथ लड़ाई के दौरान अनजाने में टेम्पोरल अनोमली पैदा कर दी थी। वो उसे अलविदा कहने के लिए मजबूर हो जाती है और उसे उसके ब्रह्मांड में वापस भेज देती है, जिससे इनकर्जन खत्म हो जाता है। और यहाँ पे हमें यह भी पता चल जाता है कि जो कार्टर है वो गई कहाँ थी और अकेले पब में लौटते हुए उसकी अचानक स्ट्रेंज सुप्रीम से मुलाकात होती है। और यहाँ से स्ट्रेंज सुप्रीम करना क्या जाता है, उसने काहोरी को भी कलेक्ट किया है, अब कार्टर को भी ले गया है, पता नहीं वो किस किस को लाएगा, वो तो हमें अब लास्ट वाले एपिसोड में ही पता चलेगा।
और इसके आगे से ही EPISODE 9 शुरू होता है, जब डॉक्टर स्ट्रेंज कैप्टन कार्टर से डील करता है कि तुम मेरी मदद करो, उसके बाद मैं तुम्हें तुम्हारे वर्ल्ड में वापस भेज दूंगा। और कैप्टन रेडी हो जाती है और डॉक्टर स्ट्रेंज दिखाता है कि उसने कई सेंचुरी से कई सारे विलन को कैद कर रखा है, लेकिन उसका एक विलन बच के भाग गया है। फिर कैप्टन उसे ढूंढने जाती है और वो और कोई नहीं काहोरी होती है, जिसे स्ट्रेंज लेकर आया होता है। पर वो कैप्टन कार्टर को बताती है कि डॉक्टर स्ट्रेंज सही नहीं है, वो अपने यूनिवर्स को रिवाइव कर रहा है और हमें उसे रोकना होगा। पर डॉक्टर स्ट्रेंज वहाँ जाता है और कैप्टन कार्टर को भी ये बात समझ में आने लगती है कि वो स्ट्रेंज को ये सब रोकने को बोलती है, पर डॉक्टर स्ट्रेंज मना कर देता है और वो डॉक्टर स्ट्रेंज से लड़ना शुरू कर देती है और सोचती है कि वो जहाँ से यूनिवर्स रिवाइव हो रहा है वहाँ से ख़त्म कर देगी। पर डॉक्टर स्ट्रेंज बहुत पावरफुल है, वो उसे कैसे भी करके रोक कर कैप्टन अपनी शील्ड से सारे विलन को आज़ाद कर देती है और सारे विलन आपस में लड़ने लगते हैं। तभी कैप्टन और काहोरी निकलने लगती है और उनके सामने किलमोंगर आ जाता है छह इन्फिनिटी स्टोन के साथ, और काहोरी अपने जादू से उसमें से स्टोन ले लेती है और कैप्टन को दे देती है। और तभी वहाँ वांडा आ जाती है जो कि ज़ॉम्बीफाइड है, और तभी वहाँ हैला आती है और वो वांडा को मार कर सारे ज़ॉम्बीज पर कंट्रोल कर लेती है। और फिर वहाँ सर्टर आ जाता है और हैला सर्टर से लड़ने लगती है और वहाँ फिर उनसे बचती हुई कैप्टन और कावरी वहीं पहुँच जाती है जहाँ यूनिवर्स रिवाइव हो रहा है। और वहाँ डॉक्टर स्ट्रेंज आता है और बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है ये सारे मुझे रोक लेंगे, और फिर डॉक्टर स्ट्रेंज सारे विलन को उस यूनिवर्स को रिवाइव करने वाले सोर्स में फेंक देता है। पर तभी काफ़ी सारे विलन अपनी वेपन कैप्टन को दे देते हैं डॉक्टर स्ट्रेंज से लड़ने के लिए, जिसमें हैला अपने हेलमेट, थॉर अपना हैमर, और फिर डॉक्टर स्ट्रेंज वहाँ अपने सबसे पावरफुल फॉर्म में आ जाता है। और तभी कैप्टन एक पंच मारती है और डॉक्टर स्ट्रेंज में से उससे राक्षस निकाल देती है और डॉक्टर स्ट्रेंज उसे बताता है कि वो उस राक्षस को अपने अंदर और कंट्रोल नहीं कर सकता। और फिर डॉक्टर स्ट्रेंज फाइट के दौरान किसी भी तरह उस राक्षस को अपने साथ लेकर उस रिवाइव सोर्स में कूद जाता है और वो जीत जाता है। और फिर और फिर वॉचर काहोरी को उसके यूनिवर्स में भेज देता है और कैप्टन को दिखता है कि डॉक्टर स्ट्रेंज ने अपना यूनिवर्स रिवाइव कर लिया है, पर इस यूनिवर्स में उसने अपने प्यार को जिंदा रखने के लिए खुद को सेक्रीफाइस कर दिया और इस यूनिवर्स में डॉक्टर स्ट्रेंज कभी पैदा ही नहीं हुआ। और फिर कैप्टन को loki वाला ट्री दिखता है और यही एपिसोड और ये जो सीजन है कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पर पिछले सीजन की ना सारी कहानी जो हमने देखी थी उसका एक अच्छा क्लोजर भी मिल जाता है। ये सीजन शुरू में थोड़ा मिड था, पर चार एपिसोड के बाद जो इस सीजन ने लेवल पकड़ा है ना वो अलग ही चीज़ थी। लास्ट एपिसोड का काफ़ी अच्छा एंड किया है। ये मेरे भी 2023 की लास्ट वीडियो होगी और mcu का भी ये लास्ट प्रोजेक्ट है। और ये भी अच्छा लगा कि loki जितना अच्छा तो नहीं गया ये शो, लेकिन हाँ सीक्रेट इन्वेजन और शी हल्क के मुकाबले तो बहुत ज़्यादा अच्छा है ये। और अगर आपने What If देख लिया है तो कमेंट्स में बताओ कि आपको कैसा लगा ये सीज़न। बाकी अगर आपको एक वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अगले साल के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी न्यू ईयर और जय श्री राम।